जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Rakesh Foji. दोस्तों, सीआरपीएफ ने हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल और asi steno के पदों पर भर्ती निकाल रखी है, जिसके फॉर्म भरने स्टार्ट हो गए हैं। तो आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि crpf hcm और asi steno इन दोनों पोस्ट के अंदर बेहतरीन पोस्ट कौन सी है, किस मामले में कौन सी पोस्ट बेहतरीन है, तो पूरे इस टॉपिक पे चर्चा करेंगे। Salary, promotion, facilities, family life, job profile, हर चीज के बारे में आपको दोनों जो रैंक है इनके बारे में पता चल जाएगा इस वीडियो के माध्यम से। क्योंकि बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि सर मैं मेरे को शॉर्ट हैंड भी आता है और टाइपिंग स्पीड भी आती है, तो मैं कौन से के अंदर अप्लाई करूं। तो आज के वीडियो में आपको इस टॉपिक पे पूरी जानकारी मिलने वाली है। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर लेना। इसके अलावा आप crpf hcm और asi steno दोनों की आप तैयारी कर रहे हैं तो मैंने एक दूसरा चैनल बना रखा है Rakesh Foji Study Point, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप यूट्यूब पे सर्च भी कर सकते हैं, जिसके अंदर मैं जैसे आपके general aptitude के हो गए, मैथ के हो गए, क्वांटिटी एप्टीट्यूड हो गए या जीके रीजनिंग, सभी टॉपिक्स के वीडियो डालता रहता हूँ। अभी नया चैनल स्टार्ट किया है तो आप उस पर जरूर विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप सर्च भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, crpf hcm और asi steno इन दोनों की अगर हम बात करें तो सबसे पहले रैंक, रैंक आपको नोटिफिकेशन में पता चल रही है कि asi steno की मतलब asi रैंक होने वाली है जो स्टेनो से भर्ती होगा, और HCM यानी कि हेड कांस्टेबल। तो इसके अंदर आप रैंक की पहचान अगर करें, जो हेड कांस्टेबल होता है उसके कंधे पे फीती होती है, जैसे ये फीती लगी है इस प्रकार से जो वर्दी होगी उसके ऊपर फीती लगी होगी जो हेड कांस्टेबल से जो भर्ती होगा मिनिस्ट्रियल में। अगर asi steno से जो अप्लाई कर रहा है, asi steno से सिलेक्शन होता है तो उसके कंधे पर एक स्टार होगा। तो रैंक में ये परिवर्तन होगा, जो asi जो होता है वो हेड कांस्टेबल से सीनियर होता है, तो asi सीनियर रैंक हो गई। तो सीनियर रैंक होने की वजह से आपको ये तो सैलरी का तो ऑटोमेटिक जो सीनियर है उसका ग्रेड ज़्यादा रहेगा तो सैलरी भी उसको ज़्यादा मिलेगी। तो सैलरी के मामले में भी asi steno की जो रैंक है वो बेहतरीन है हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल से। बात आती है इनका जैसे जॉब प्रोफाइल की, तो जॉब प्रोफाइल लगभग दोनों की मिलती जुलती सेम सी रहती है। थोड़ा सा वर्क जो होता है वो अलग हो जाता है कि भाई एक आदमी किसी चीज़ को डील करता है, दूसरा आदमी किसी चीज़ को डील करता है, लेकिन ऑफिस का जो टाइम होता है वो उस दोनों का सेम रहता है। उसी टाइम पे HCM का आता है, उसी टाइम पे asi steno का टाइम रहता है। तो टाइम वगैरह, ड्यूटी हावर्स ये दोनों का लगभग सेम रहता है। जो प्रोफाइल का मैंने बता दिया है कि जो स्टेनो जो होता है वो कमांडेंट जो यूनिट का हेड होता है उसके पीए की ड्यूटी करता है। HCM जो होता है वो एक्स्ट्रा जो वर्क होते हैं, जैसे जवानों के मेडिकल क्लेम से संबंध में हो गए, transfer, TA, DA, leave, salary, promotion के जो भी इन चीज़ों के जो छोटे मोटे जो भी मैसेज होते हैं आदान प्रदान करने होते हैं, कोई डाक होती, सिग्नल होती हैं, ये जो काम करता है वो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल करता है। लेकिन जो asi steno होता है वो जो अफसरों के काम करता है और कमांडेंट का पीए की ड्यूटी करता है।
steno को मतलब मैक्सिमम जगह पे एक अलग ऑफिस में रहता है, जबकि एचसीएम जो होता है वो जितने भी बटालियन के अंदर head constable, ministerial, ASI M, SI M, inspector M जो रहते हैं उनके साथ में ही वहीं पे बैठ के, जैसे एक ऑफिस के अंदर 10-12 मिनिस्ट्रियल स्टाफ के रहते हैं तो सबके लिए एक जगह बैठते हैं। लेकिन मैक्सिमम जगह पे asi steno जो होता है उसके लिए एक अलग से सेपरेट ऑफिस होता है। ये इसका asi steno का प्रॉफिट होता है। पूरी बटालियन के अंदर asi steno एक ही रहता है, जबकि एचसीएम 4 से 5 या उससे भी ज़्यादा मिल जाते हैं एक बटालियन के अंदर। बात करें हम इसकी asi steno की पोस्टिंग पैलेस की, तो फर्स्ट में जब इनकी तैनाती रहती है तो बटालियन लेवल पे पोस्टेड रहते हैं, एचसीएम भी बटालियन लेवल में या ग्रुप सेंटर्स में शुरू शुरू में रहते हैं। लेकिन asi steno के बाद में जब एसआई में इनका प्रमोशन हो जाता है तो steno की बटालियन लेवल में पोस्टिंग मतलब बहुत कम चांस रहता है होने की, ज़्यादा उनके चांस जो होते हैं वो हाई अथॉरिटी ऑफिस में हो जाते हैं, जहाँ पे डीआईजी आईजी लेवल के बैठते हैं। हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल प्रमोशन होने के बाद भी चाहे एसआई बन जाए, एसआईएम बन जाए, इंस्पेक्टर बन जाए, उसको हर जगह तैनात कर दिया जाता है। और अलग अलग देखा जाए तो हर क्षेत्र के अंदर कुल मिला के asi steno जो होता है वो बेस्ट होती है, हर क्षेत्र के अंदर रहती है। साथ ही हम बात करें इनके रहन सहन की, तो जो हेड कांस्टेबल मिनिस्टर होते हैं, जीडी के जो जवान कांस्टेबल, हेड कांस्टेबल रैंक के जो ओआरएस रैंक होते हैं उन्हीं के साथ या उनसे थोड़ा एक अलग रूम में मिल जाएगा, लेकिन उन्हीं की तरह बैरक में रहते हैं। लेकिन asi steno जो होता है इस सबऑर्डिनेट ऑफिसर्स में गिनती आती है इनकी, तो इनके लिए अलग से एक मैस होती है जिसके अंदर asi रैंक से ऊपर के asi रैंक से लेके इंस्पेक्टर रैंक के जो जीडी के जवान हैं, चाहे मिनिस्टर के हैं, चाहे सिग्नल प्लाटून्स के होते हैं, वो लोग उसके अंदर खाना खाते हैं, तो उनके लिए एक अलग से मैस होती है। और जो एचएम जो होते हैं, जो कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल की एक अलग से मैस होती है जिसके अंदर जीडी के जवानों की मैस होती है, उसके अंदर खाना खाना होता है। तो दोनों का खाने का अलग मैस होता है। साथ ही आवास जो होता है asi steno का भी, जहाँ पे सबऑर्डिनेट ऑफिसर्स रहते हैं उनका आवास अलग होता है। हेड कांस्टेबल मिनिस्टर का जो आवास होता है वो ओआरएस रैंक जो कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल की रैंक होती है उनका आवास होता है। लेकिन जब प्रमोशन हो जाएगा आपका हेड कांस्टेबल मिनिस्टर से, तो जो फैसिलिटीज जो asi steno को मिल रही है वही आपको मिलने लग जाएंगे। लेकिन जब आप भर्ती हो रहे हैं उस टाइम पे आपको थोड़ी सी इनसे फैसिलिटीज कम मिलती हैं, क्योंकि जो asi मैंने पहले बताया कि जो रैंक में अपना डिफरेंट है, तो उस हिसाब से हर चीज़ के अंदर थोड़ा थोड़ा डिफरेंट आपको मिलने वाला है। वैसे ओवरऑल अगर देखा जाए तो दोनों ही जो जॉब है बेहतरीन जॉब है। प्रमोशन भी लगभग दोनों का अंदर जो सेकंड प्रमोशन जो होता है, फर्स्ट सॉरी फर्स्ट प्रमोशन जो होगा, जैसे आप एचएम से asi बनेंगे, asi steno जो होगा asi steno बन जाएगा। तो आपका जैसे 5-6 साल आपको लगती है, वही 6-7 साल 8 साल में asi steno से asi steno बन जाता है। तो ओवरऑल यही लगभग डिफरेंस होता है। वैसे कोई खास इतना वो फर्क नहीं है। और जो केंद्र सरकार के द्वारा जो सुविधाएं मिलती है दोनों को सेम ही मिलती हैं। इसके अंदर ये नहीं कि उसको ज़्यादा सुविधाएं मिल रही है, आपको कम सुविधाएं मिल रही हैं। तो जहाँ तक मेरा विचार है आपको इन दोनों रैंक के संबंध में फ़र्क पता चल गया होगा, क्योंकि आपको अगर इसमें डाउट हो रहा हो कि भी मैं asi steno से भरूँ कि एचएम से भरूँ, तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आपके अंदर कितनी काबिलियत है, क्योंकि asi steno की जो वैकेंसी है वो कम है, एचएम की वैकेंसी ज़्यादा है। अगर आपके अंदर इतनी काबिलियत है कि asi steno की वैकेंसी कम होने के बावजूद भी मैं उसको मतलब सिलेक्शन पा सकता हूं और asi steno बन सकता हूं, तो आप asi steno अप्लाई करें, क्योंकि asi steno की जो पोस्ट है वो एचएम से बेहतरीन पोस्ट है। अगर आपको लगता है कि asi steno के अंदर वैकेंसी कम होने के कारण भाई मेरा हो सकता है कि मैं कंपटीशन फाइट ना कर पाऊँ, वो तो आप HCM के अंदर अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि HCM के अंदर बेहतरीन पोस्ट है। दोनों की मतलब ये तो कोई भी चाहे asi steno से आप अप्लाई कर रहे हो चाहे HCM से अप्लाई कर रहे हैं, दोनों जो पोस्ट हैं ऑफिशियल पोस्ट हैं दोनों का। ये तो है नहीं कोई आपको फील्ड के अंदर जाना है, ऑफिस किसी भी जगह पे आपकी पोस्टिंग होगी तो आपको ऑफिशियल वर्क करना पड़ेगा। वही आपका जो जनरल ड्यूटी का टाइम रहता है 9 से 6 बजे का या 9:30 से 6:30 बजे का, इसी प्रकार का जो आपका दिन दिन की ड्यूटी रहती है, नाइट ड्यूटी हो गई, किसी प्रकार की ऑपरेशन ड्यूटी हो गई, कैंप सिक्योरिटी हो गई, इन सभी ड्यूटीज़ के अंदर किसी भी प्रकार की सिचुएशन में आपको यूज में नहीं लिया जाता है। हालांकि आपको asi steno से भर्ती है चाहे HCM से, ये दोनों के लिए रूल लागू है, HCM के लिए भी और asi steno के लिए भी। तो अगर आप अच्छी तैयारी टाइपिंग की है तो आप HCM से भर सकते हैं। अगर आपको शॉर्ट हैंड आती है और आप एग्जाम की भी अच्छी तैयारी कंपटीशन आप फाइट करें तो आप asi steno से भर सकते हैं। दोनों ही बेहतरीन पोस्ट हैं। और जो अंतर मैंने बताया है, अंतर के मामले में अगर आप देखेंगे तो asi steno की जो पोस्ट है वो इससे बेहतरीन पोस्ट है HCM से। और वैसे अगर आप और किसी से कंपेयर करते हैं, जीडी के कंपेयर करेंगे तो दोनों ही पोस्ट बेहतरीन है। और वैसे तो अगर नौकरी मिल जाए HCM भी बेस्ट है, क्योंकि HCM की नौकरी भी हल्की नौकरी नहीं होती है। सीआरपीएफ के अंदर अगर आप 10+2 लेवल पे देखते हैं किसी भी फोर्स के अंदर, तो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री की अच्छी खासी एक रिस्पेक्ट होती है। asi steno की तो बात ही अलग है, क्योंकि पूरी बटालियन के अंदर एक ही asi steno होता है, तो उसकी तो एक पहचान अलग बनी रहती है कि हर आदमी उसको जानता है। वैसे HCM की भी अच्छी खासी रिस्पेक्ट होती है, क्योंकि गिनती की 4 5 6 गिनती के होते हैं, क्योंकि सभी जवानों को किसी का भी काम होता था HCM के पास जाते हैं, कंपनी लेवल पे हो चाहे हेडक्वार्टर लेवल में हो, तो अच्छी खासी मतलब दोनों की मतलब एक प्रकार से देखा जाए तो अच्छी खासी रिस्पेक्ट है, अच्छी खासी जॉब है। वर्क प्रोफाइल, फैमिली लाइफ की हम बात करें तो फैमिली लाइफ तो आपके पोस्टिंग पैलेस पे डिपेंड करेगा, दोनों रैंक के लिए सेम, मतलब जो ड्यूटी टाइम सेम है तो फैमिली लाइफ भी लगभग सेम सी हो जाती है। जब आपकी तैनाती अगर दोनों की सेम जगह पे है तो दोनों को सेम टाइम पे ड्यूटी आना, सेम टाइम पे जाना है, तो आप फैमिली दोनों के लिए रख सकते हैं। वो से asi steno से जब सब इंस्पेक्टर बन जाता है तो इनकी जो तैनाती होती है वो हार्ड एरिया में, फील्ड एरिया में कम लगती है, तो इनको फैमिली लाइफ asi steno की थोड़ी सी बेहतरीन हो जाती है अगले प्रमोशन होने के बाद में। तो आज के वीडियो में दोस्तों यही जानकारी थी। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पे पहली बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जय हिंद।